नमस्कार, स्वागत है आपका Newschakra में। मैं Abhisar Sharma. वो एक फिल्म है, उसका गाना है कि बस आज की रात है जिंदगी, कल हम कहां तुम कहां। फिल्म शान थी, गाना था यम्मा यम्मा, और यकीन मानिए ये गाना इस वक्त बिहार की राजनीतिक स्थिति के लिए पूरी तरह से माकूल साबित हो रहा है कि बस आज की रात है जिंदगी, कल हम कहां तुम कहां। मैं नहीं जानता हूं दोस्तों कि जो एग्जिट पोल्स में TejaswiYadav को तमाम एग्जिट पोल्स इस वक्त बढ़त बता रहे हैं वो सच साबित होंगे या नहीं, मगर एक बात स्पष्ट है कि TejaswiYadav यकीनन बिहार चुनावों के मैन ऑफ द मैच साबित हुए हैं। और अगर इस वक्त RJD नंबर वन या नंबर टू की पार्टी भी बनकर सामने उभरती है और अगर वो सरकार नहीं भी बनाती है, तब भी वो बिहार के सियासी मानचित्र में अपना जोरदार असर छोड़ जाएंगे। हम उसकी बात करेंगे और हम बतलाएंगे कि किस तरह से बिहार सियासत की मानो केंद्र बिंदु बनकर रह गए इस मामले में TejaswiYadav, उसकी हम बात करेंगे। मगर उससे पहले चर्चा हम करने वाले हैं हमारे समाज के दोहरे मापदंड के। इस चेहरे पर निगाह डालिए, यह है रिपब्लिक के संपादक अर्नब गोस्वामी। इस चेहरे का खौफ देखिए, इस चेहरे का डर देखिए। और मुद्दा यहां पर यह है कि इन्हें जिस क्वारंटीन सेंटर में रखा गया था वहां से इन्हें तलोजा ले जाया गया। और मैंने वो क्लिप देखी थी ट्विटर पर जहां अर्नब गोस्वामी लगातार चिल्ला रहे थे कि ये लोग मुझे ले जा रहे हैं, मुझे बचा लो, मुझे मेरे वकील से नहीं मिलने दे रहे हैं, तमाम चीजें इस तरह से। अब आप इस खबर पर गौर कीजिए। क्या आप जानते हैं कि इस शख्स को तलोजा जेल क्यों ले जाया जा रहा है? क्योंकि यह शख्स क्वारंटीन सेंटर में इस खबर के मुताबिक मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था। मोबाइल फोन का इस्तेमाल, जो शख्स पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया है वो मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था। यह आदमी रिहा हो जाए ना हो जाए उससे मेरा कोई मतलब नहीं है, मगर थोड़ी देर के लिए कल्पना कीजिए दोस्तों, रिया चक्रवर्ती को करीब एक महीने से ऊपर इन्होंने जेल में डलवा दिया था मीडिया प्रेशर बनवा के, और उसके खिलाफ कोई सबूत सामने उभर कर नहीं आया। अगर रिया चक्रवर्ती ने गलती से फोन का इस्तेमाल जेल के अंदर कर लिया होता तो इस शख्स में अपने स्टूडियो में बैठकर उद्धव ठाकरे से लेकर आदित्य ठाकरे से लेकर सोनिया गांधी से लेकर राहुल गांधी, सबके साथ इसने गाली गलौज कर दी होती। हम्म अब फिर से इस चेहरे को देखिए, फिर इस चेहरे का खौफ देखिए, और अब मैं आपको दिखलाना चाहता हूं रिया चक्रवर्ती का चेहरा। वो रिया चक्रवर्ती जिसके परिवार को गोदी मीडिया के नफरती और झूठे प्रोपेगेंडा ने पूरी तरह से बर्बाद कर दिया दोस्तों, पूरी तरह से बर्बाद कर दिया। मगर ये लड़की जो है वो बौखलाई नहीं। जी हां, रिया चक्रवर्ती को अब आप देखिए पूरी गिद्ध मीडिया के बीच, एक के बाद एक एक तस्वीर देखिए।
और मुझे याद है इनके पिता जो एक आर्मी ऑफिसर हैं, उन्होंने एक बयान दिया था कि बधाई हो भारत, तुमने एक पूरे परिवार को बर्बाद कर दिया। अर्नब गोस्वामी पांच दिन जेल में रहा, बावजूद इसके रिया चक्रवर्ती ने एक शब्द नहीं कहा। और रिया चक्रवर्ती की जगह अगर कंगना रणावत होती ना, वो शख्स जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति, नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन तक पर वाहियात टिप्पणी करती हैं उनकी सेहत को लेकर कि आदमी ज्यादा दिन तक जिंदा नहीं रहेगा, तमाम चीजें। कल्पना कीजिए रिया चक्रवर्ती की जगह अगर कंगना होती और उन्हें नाराजगी होती अर्नब गोस्वामी से, तो अर्नब के जेल में जाने को लेकर कितनी खुशी जाहिर करती है, बताइए। मैं बार बार यह कह चुका हूं कि अर्नब गोस्वामी अगर जेल में है तो उसकी सिर्फ एक वजह है और वो है सियासत। अगर महाराष्ट्र में शिवसेना और बीजेपी एक साथ होते तो जिस नायक मामले को, नायक के सुसाइड मामले को फिर से खोला है महाराष्ट्र सरकार ने, वो कभी नहीं खुलता। क्योंकि जाहिर सी बात है अगर शिवसेना बीजेपी के साथ होती और चूंकि बीजेपी का पसंदीदा पत्रकार अर्नब गोस्वामी है, तो वो परिवार चिल्लाता रहता, गुहार लगाते रहता, उसका मामला फिर से नहीं खुलता। मैं मानता हूं कि अर्नब गोस्वामी के खिलाफ कार्रवाई राजनीति के से प्रेरित है, मगर शुक्र है राजनीति से प्रेरित ही सही, मगर कम से कम उस परिवार को इंसाफ की एक उम्मीद तो दिखाई दी, नायक परिवार को, जिनके बेटे ने आत्महत्या कर ली थी, जिनकी मां भी जिंदा नहीं थी, वो भी रहस्यमय हालात में उस वक्त उनकी मृत्यु हो गई थी। इस वक्त हम सब एक बहुत बड़ा तबका अर्नब गोस्वामी के मानवाधिकारों की बात कर रही, मगर उस परिवार के मानवाधिकारों की बात किया और उन तमाम लोगों के मानवाधिकार की बात किया जिनके खिलाफ ये तमाम गोदी मीडिया चैनल्स बगैर प्रमाण के जिन्हें टारगेट करते थे। रिया चक्रवर्ती आपके सामने एक मिसाल है। रिया चक्रवर्ती को उन्होंने लगातार बार बार टारगेट किया, उसे जेल में डाल दिया। अब तक उस लड़की ने एक शब्द नहीं बोला है अर्नब गोस्वामी के खिलाफ। वो चुपचाप अपनी बात इंटरव्यूज के जरिए रखती रही, वो जेल गई, बाहर आ गई। उस परिवार के बारे में हम कुछ नहीं सुन रहे हैं। और जैसा कि उनके पिता ने कहा एक लिखित बयान में, हो सकता है कि हमने उसे बर्बाद ही कर दिया हो, हमारी मीडिया ने उसे पूरी तरह से बर्बाद कर दिया हो। मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में आपसे कहा था, जो दोहरे मापदंड है हमारी मीडिया के, उसकी मैं बात करना चाहता हूं। इन दो चेहरों पर गौर कीजिए। सामाजिक कार्यकर्ता वरवर राव और स्टैन स्वामी दोनों ही एल्गार परिषद मामले में जेल में। एक की उम्र उनासी साल यानी 79 इयर्स है और दूसरी की तिरासी साल। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा स्टैन स्वामी की। स्टैन स्वामी उसी तलोजा जेल में जहां अर्नब गोस्वामी को ले जाया गया था। स्टैन स्वामी ने सिर्फ यह गुजारिश की अदालत से कि मेरे हाथ कांपते हैं, तिरासी साल के उम्र के हैं ये, हाथ कांपते हैं, मुझे एक स्ट्रॉ चाहिए। सिर्फ एक स्ट्रॉ की मांग की थी और अदालत ने एनआईए से कहा बीस दिन का वक्त दिया, क्या इन्हें स्ट्रॉ दिया जाना चाहिए या नहीं दिया जाना चाहिए? और यह शख्स अपने आप को, यानी कि अर्नब गोस्वामी अपने आप को एक पीड़ित बता रहा है। वो तिरासी वर्ष का एक शख्स जो है, जो एक कवि हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, वो सिर्फ एक स्ट्रॉ की मांग कर रहे थे। मैं आपको बतलाना चाहता हूं अदालत में स्टैन स्वामी को लेकर एनआईए का क्या रवैया है, सुनिए। Swami is one of the oldest accused to be arrested on charges under the Unlawful Activities Prevention Act, यानी कि जो धारा आतंकवादियों के खिलाफ लगाई जाती वो एक तिरासी साल के शख्स के खिलाफ लगाई गई है जिनके ताल्लुक सीपीआईएम यानी माओइस्ट से है, प्रतिबंधित सीपीआईएम माओइस्ट से है। Last month the court rejected his interim bail plea filed on medical grounds, यानी कि मेडिकल ग्राउंड्स पर उन्होंने अपना बेल फाइल किया था, उससे खारिज कर दिया। NIA had opposed the plea stating that Swami, under the garb of the current situation on account of the global pandemic COVID, is trying to take undue benefit of the situation. यानी कि एनआईए ने कहा कि ये जो है हालात का फायदा उठाने का प्रयास कर रहा है ये शख्स कोविड के बहाने। वो शख्स जो सिर्फ ये गुहार लगा रहा है कि भाई मुझे एक स्ट्रॉ दे दो ताकि मैं पानी पी सकूं क्योंकि मेरे हाथ कांपते हैं। अब इस चेहरे पर गौर कीजिए, वरवरा राव, ये भी बंद हैं, उनासी साल इनकी उम्र है। जब इनके परिवार ने इनके साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की तो उनके परिवार के होश उड़ गए। जानते हैं क्यों? क्योंकि वरवरा राव क्या बोल रहे थे, उनका मानसिक संतुलन पूरी तरह से बिगड़ चुका है जेल के अंदर। जब इनका परिवार Supreme Court के पास गया तो Supreme Court ने कहा नहीं, आप हाई कोर्ट जाइए, आप यहां क्यों आए हैं, आप हाई कोर्ट जाइए। दूसरी तरफ आपके सामने यह मामला देखिए, इस मामले में अर्नब गोस्वामी को डेफेमेशन मामले में, जहां उन्होंने सोनिया गांधी के खिलाफ अनाप शनाप बातें कही थी, जहां इन्होंने पालघर में जो साधुओं की लिंचिंग हुई थी उस मामले में उन्होंने अनाप शनाप बातें कही थी, उस मामले में राहत दी Supreme Court ने। यहां पर यह नहीं कहा गया कि आप हाईकोर्ट जाइए, हालांकि अन्य मामलों में कहा Supreme Court ने, टीआरपी मामले में और तमाम चीजों में। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, अर्नब गोस्वामी की पूरी सुरक्षा तय होनी चाहिए, जेल के अंदर या जेल के बाहर, क्योंकि अगर यह शख्स कुछ आशंकाएं जता रहा है तो किसी भी कीमत पर खतरा मोल नहीं लिया जा सकता। मैं बार-बार कह रहा हूं, अर्नब गोस्वामी के खिलाफ मामला राजनीति से प्रेरित है, मगर नायक परिवार अन्वय नायक के सुसाइड को भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। उस शख्स ने तो बाकायदा अपने लेटर में अर्नब गोस्वामी का नाम लिखा था। रिया चक्रवर्ती को तुमने सूली पे चढ़ा दिया बगैर किसी प्रमाण के।
खैर, अब मैं बात करना चाहूंगा बिहार की सियासत की। मैं बार बार कह रहा हूं दोस्तों कि बेशक RJD या Mahagathbandhan ये चुनाव हार जाए, मगर तेजस्वी यादव यकीनन इस चुनाव के मैन ऑफ द मैच हुए हैं। दो महीने पहले तक हम इस बात की कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि तेजस्वी यादव या Mahagathbandhan किसी तरह का कोई असर डालेगा। आज कई एग्जिट पोल्स उन्हें सबसे बड़े मोर्चे के तौर पर बतला रहे हैं। आज यह सवाल पूछा जाना चाहिए कि आखिर तेजस्वी यादव ने बिहार की सियासत में इतनी जोरदार दस्तक क्यों दी? एक एक करके मैं आपके सामने मुद्दा उठाऊंगा। सबसे पहले जो वजह दिखाई देती है कि तेजस्वी यादव का पूरा जोर आपकी स्क्रीन पर आर्थिक संकट और नौकरी पर था। दस लाख नौकरियों का वादा, यह कितना व्यावहारिक होगा वो तो अगर वो सत्ता में आ गए तो वही बतलाएंगे, मगर उनके दस लाख नौकरियों के वादे का परिणाम यह था कि भारतीय जनता पार्टी जैसी पार्टी जो कि 2015 में जिसने पूरी कोशिश की थी बिहार के चुनावों को सांप्रदायिक बनाने की, उसे भी नौकरी पे बात करनी पड़ी, उसे भी आर्थिक संकट की बात करनी पड़ी। यहां तक कि जब चुनावी कैंपेनिंग खत्म हो गया तीनों चरणों का, तब भी प्रधानमंत्री ने, आपको याद होगा, इस ये खत लिखा था बिहार की जनता को, जबकि 12 रैलीज वो कर चुके थे, फिर भी उन्होंने खत लिखा और उसमें एक बार फिर जोर कि हमने क्या किया 15 सालों में, नौकरी को लेकर एक वादा, तमाम चीजों की बात। तो आर्थिक संकट और नौकरियों पर जोर, सबसे पहली बात। यही वजह है कि तेजस्वी यादव जो हैं वो केंद्र में रहे सियासत के। दूसरी मुद्दा, युवा की नब्ज को समझा। इन तस्वीरों को देखिए दोस्तों, लोगों में जोश देखिए, और ये लोग जो हैं वो बिहार का युवा है। कहीं ना कहीं वो समझ गया कि राज्य के युवा को वही जातीय कॉकटेल देने का कोई फायदा नहीं है, उसे चाहिए बुनियादी मुद्दे। क्योंकि बिहार का युवा जो था, जिनमें कई वो दिहाड़ी मजदूर थे जो पैदल चल के आए थे कई जगहों से, उनमें कई युवा थे। बिहार का युवा जिसके पास नौकरियां नहीं थी, क्योंकि देश की आर्थिक संकट वैसी हालत खराब है। पिछले 45 सालों में पूरे देश में इस वक्त बेरोजगारी को लेकर या रोजगार को लेकर सबसे बदतर हालात हैं, और बिहार भी उससे जुदा नहीं था। तो इसलिए उन्होंने युवा की नब्ज को समझा, और इसी से जुड़ा है तीसरा मुद्दा जो आपके स्क्रीन पर, जाति का दायरा बढ़ाया। देखिए, RJD के बारे में कहा जाता है कि वो मुस्लिमों और यादवों की पार्टी है, और लालू प्रसाद यादव मुस्लिमों और यादवों से आगे नहीं बढ़ पाए।
मगर तेजस्वी ने इस दायरे को तोड़ा। जब उन्होंने लगातार यूथ को टारगेट किया ना दोस्तों, तो यूथ के अंदर तमाम लोग शामिल थे, अगड़ी जाति के लोग भी। क्योंकि अगर हम ईबीसी की बात करें, यानी अति पिछड़ा वर्ग की बात करें, तो सिर्फ दूसरे चरण की मतदान की बात करें तो ईबीसी की तादाद 40% थी। इस ईबीसी में नीतीश के कुर्मी भी आते हैं, वो ईबीसी जिन्होंने 2014 और 2019 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर संपूर्ण विश्वास विश्वास जतलाया था, उन ईबीसी के युवा भी कहीं ना कहीं ड्रिफ्ट होते नजर आए तेजस्वी की तरफ। तो युवा जाति का दायरा उन्होंने लगातार बढ़ाया। अब चौथी, चुनाव प्रचार में ऊर्जा। देखिए, जैसे ही तेजस्वी उतरते थे हेलीकॉप्टर से, दौड़ते हुए वो जाते थे मंच की तरफ से और दौड़ते हुए वापस जाते थे, और जिस तरह से उनका संवाद होता था वो अप्रत्याशित था। लालू यादव का संवाद जो है ना, उसमें तंज भी होता था, हास्य भी होता था। तेजस्वी यादव का हाव भाव एक बिहारी रॉकस्टार की तरह था और उसका असर भी दिखाई दिया। और इसके बाद साफ सुथरा चुनाव प्रचार। मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि Nitish Kumar ने किस तरह से लालू यादव, राबड़ी और तेजस्वी के परिवार पर हमला बोला था। पहले उनकी बात सुनिए।
किसी को चिंता है? आठ आठ नौ नौ बच्चा बच्ची पैदा करता रहता है, क्या मालूम है किसी को? बेटी पर भरोसा ही नहीं, कई बेटियां हो गई तब बेटा हुआ।
नीतीश के इस बयान पर बहुत ही परिपक्वता से जवाब दिया उन्होंने। क्या कहा था याद है आपको तेजस्वी ने, कि नीतीश जी जो भी कहें सर आंखों पर हैं, मगर कहीं ना कहीं इस बयान के जरिए उन्होंने प्रधानमंत्री पर हमला बोल दिया है, क्योंकि प्रधानमंत्री के भी छह भाई बहन थे। और यही नहीं, आप लगातार देखिए नीतीश के जितने भी हमले हुए हैं, तेजस्वी का जो तेवर है वो हमेशा सौम्य रहा है। अब ये देखिए, आदरणीय नीतीश जी मेरे बारे में कुछ भी अपशब्द कहें वो मेरे लिए आशीर्वचन है। नीतीश जी शारीरिक मानसिक रूप से थक चुके हैं, इसलिए वो जो मन करें कुछ भी बोलें, मैं उनकी हर बात को आशीर्वाद के रूप में ले रहा हूं। इस बार बिहार ने ठान लिया है कि रोटी, रोजगार और विकास के मुद्दों पर ही चुनाव होगा। तो यह है आपके सामने तेजस्वी के तेवर। तेजस्वी जिन्होंने कभी भी किसी भी लक्ष्मण रेखा को पार नहीं किया, और यही वजह है कि उन्होंने बिहार की का जो वोटर है उसके दिल में घर बनाया। वो एक डार्क हॉर्स थे, उनसे किसी तरह की कोई उम्मीद नहीं थी, मगर आज एग्जिट पोल्स ये कह रहे हैं कि वो सरकार भी बना सकते हैं। टुडेज चाणक्य कह रहा है कि उन्हें 180 सीटें मिल सकती हैं। एक्सिस पोल कह रहा है कि उन्हें 130 से 161 सीटें मिल सकती हैं।
कुछ पिछलग्गू पोलस्टर्स हैं जो उछलते कूदते हैं, वो तक उन्हें कम से कम 130 सीटें दे रहे हैं। तो कुछ बदल गया है बिहार में और मुझे लगता है कि जैसे मैंने कहा ना कि बस आज की रात है जिंदगी, कल हम कहां तुम कहां। आपके साथ मैं मिलूंगा बिहार की काउंटिंग के दौरान और हम देखेंगे क्या होगा। मगर बिहार के चुनाव जो हैं इस शख्स ने बहुत दिलचस्प बना दिए हैं। इस शो में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।